2019 में नए वादों की बात करने से पहले मोदी जी देश को बताएँ कि उन्होंने पाँच साल में अपने 2014 के घोषणा पत्र में किए गए किन किन वादों को पूरा किया है। आज उन मुद्दों पर बात करने से क्यों कतरा रहे हैं? उन भारी भरकम आसमानी वादों, योजनाओं और घोषणाओं का क्या हुआ? प्रधानमंत्री जी और Bihar के बड़बोले मुख्यमंत्री व उप मुख्यमंत्री जनता के निम्नलिखित सवालों का जवाब दें। पहला सवाल, जनादेश चोरी से Bihar में बनी पलटीमार डबल इंजन की सरकार से Bihar को क्या लाभ हुआ? कुव्यवस्था और बेरोजगारी के अलावा राज्य के हिस्से में क्या आया? बीजेपी 2014 के राष्ट्रीय घोषणा पत्र और Bihar में 2015 के विधानसभा चुनाव में किए गए वादों पर बात करने से क्यों शर्मा रही है? नीतीश जी का तो कहना ही क्या, उनके वादे तो बीजेपी से विपरीत थे, लेकिन अब उनकी वैसाखी और जनादेश की डकैती के सहारे ही टिके हैं। दसवां और आखिरी सवाल, पढ़ाई, दवाई और कमाई की जगह भ्रष्टाचार, बलात्कार और अत्याचार को बढ़ावा क्यों दिया जा रहा है? अपराधियों को संरक्षित, संपोषित और सुरक्षित क्यों किया जा रहा है? दूसरा सवाल, Bihar के लिए विशेष राज्य व विशेष पैकेज का क्या हुआ? जब केंद्र और राज्य में एनडीए की ही सरकार है तो अब Bihar को उसका अधिकार क्यों नहीं दिया जा रहा? तीसरा सवाल, कानून व्यवस्था, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, कृषि, उद्योग जैसे मुद्दों पर Bihar आज भी राष्ट्रीय औसत के सबसे निम्नतम स्तर पर क्यों है, जबकि राज्य में पिछले पंद्रह साल से Bihar में इन्हीं जुमलेबाजों और पलटीबाजों की सरकार रही है? चौथा सवाल, रोजगार के मसले में Bihar अभी तक देश में सबसे नीचे क्यों है, जबकि तथाकथित सुशासन की सरकार लगभग पंद्रह साल से राज्य में है? पांचवा सवाल, सुनियोजित अपराध, हत्या, बलात्कार, अपहरण के आंकड़ों को डबल इंजन क्यों लग गया है? भ्रष्टाचार और बलात्कार में लिप्त सत्ताधारी नेताओं को Nitish Kumar क्यों बचा रहे हैं? छठा सवाल, किसानों की स्थिति बद से बदतर हो गई है, कृषि से जीविकोपार्जन असंभव बना दिया गया है। किसानों के मुद्दों पर डबल इंजन की सरकार असंवेदनशीलता की सारी हदें क्यों पार कर रही है? सातवां सवाल, विद्यार्थी एक लचर और उदासीन शिक्षा व्यवस्था पर निर्भर रहने को क्यों विवश है? हर परीक्षा में गड़बड़ियाँ, शिक्षक, भवनों और पुस्तकों का अभाव आम है। आठवां सवाल, हर प्रतियोगिता परीक्षा व नियुक्ति में धांधली, भाई भतीजावाद व जातिवाद आम क्यों है? हर परीक्षा पत्र परीक्षा के पहले ही लीक क्यों हो रहा है? नौवां सवाल, स्वास्थ्य संबंधी मुद्दे बाजारवाद की भेंट चढ़ गए हैं। गरीब खस्ताहाल सरकारी अस्पतालों में इलाज के नाम पर।